प्रेगनेंसी में बॉडी में खुजली होना बहुत नॉर्मल है। आपकी भी हुई होगी, कितनी बार हुई होगी, या तो पूरी बॉडी में होती है, खुश्की होती है, या फिर सिर्फ पेट पेट में होती है, या फिर थाइस पेट जहाँ जहाँ फैट ज़्यादा आ रहा है वहाँ होती है। और डॉक्टर आपको बोलते हैं कुछ नहीं है, नारियल का तेल लगाओ, विटामिन ई लगाओ, एलोवेरा लगाओ, क्योंकि इचिंग हो रही है तो एलोवेरा से आपको ठंडक मिलेगी, लैक्टोकैलामीन लगाओ जो कि मैं भी देती हूँ। तो ये सारे जो अपने नुस्खे रहते हैं, मॉइस्चराइज़र लगाओ, जितने भी आप मॉइस्चराइजर्स घर में यूज़ करते हो, क्योंकि क्या होता है प्रेगनेंसी में खुश्की एक तो मौसम की वजह से होती है, जब मौसम चेंज होता है या फिर बहुत ज़्यादा अगर सर्दी हो गई है तो वैसी स्किन ड्राई हो जाती है। और जब प्रेगनेंसी में ईस्ट्रोजन हार्मोन इतना बढ़ जाता है तो इचिंग ज़्यादा होती है। अब ये हार्मोन क्या करता है? ये हार्मोन आपके जो लिवर के जो एंजाइम्स हैं, जो अंदर गॉल ब्लैडर पित्त की थैली होती है, उसके अंदर कोलेस्टेसिस कराता है। कोलेस्टेसिस यानी कि ये उसको ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट नहीं होने देता। तो कुछ एंजाइम्स जो आगे बढ़ने चाहिए, आंतों में जाने चाहिए और पॉटी के रास्ते बाहर निकलने चाहिए, वो यहीं कलेक्ट हो जाते हैं आपके लिवर के पास। तो जब वो यहाँ कलेक्ट होते हैं तो यहाँ पर खुजली शुरू हो जाती है। इसके ऊपर एक बहुत अच्छा वीडियो पहले आ चुका है ऑब्स्टेट्रिक कोलेस्टेसिस, जो आप लोगों ने बहुत पसंद किया था और उसको देख के पता नहीं कितने लोगों ने मुझसे क्वेश्चंस पूछे थे लाइव सेशन में भी और मेरे से कंसल्ट भी किया था। ऑब्स्टेट्रिक कोलेस्टेसिस ये कंडीशन है जो कि ईस्ट्रोजन की वजह से होती है। आपके यहाँ पर जो बाइल पिगमेंट है वो इकट्ठे हो जाते हैं, जिनको कि नॉर्मली इंटेस्टाइन में जाके बाहर निकल जाना चाहिए पॉटी के रास्ते। जब वो नहीं निकल पाते तो यहाँ पर कलेक्ट होते हैं, इचिंग होती है पेशेंट को, स्पेशली हाथों पे और पेट पे, और कभी-कभी बच्चे को नुकसान हो जाता है। बच्चा कई बार अंदर मिकोनियम पास कर देता है और बच्चे की डेथ हो सकती है। तो ये डिटेल्ड वीडियो आ चुका है। नॉर्मल केसेस में प्रेगनेंसी से रिलेटेड रैशेज और प्रेगनेंसी से रिलेटेड इचिंग बहुत कॉमन है। एक तो पहली बात, जब आपकी स्किन फटती है, फैलेगी, आप ज़्यादा मोटे होंगे, ज़्यादा फैलेगी, फिर वो फटनी शुरू हो जाती है, क्योंकि स्किन के अंदर इलास्टिक फाइबर्स होते हैं, कोलेजन फाइबर्स होते हैं। अभी कितना स्ट्रेच होंगे? अगर आपने ज़्यादा वेट गेन कर लिया और आप शुरू में बहुत पतली थी, आपकी स्किन में ज़्यादा इलास्टिसिटी नहीं है, तो ये फैल फैल के फैल फैल के फट जाते हैं। तो वो जो निशान है वो स्ट्रेच मार्क्स बन जाते हैं और फटने की वजह से आपको वहाँ पर स्किन पतली पतली चमकीली सी लगने लग जाती है और इचिंग शुरू हो जाती है। इचिंग के साथ साथ ड्राइनेस, आप हाथ से ऐसे स्क्रैच करेंगे तो वहाँ पर लाइंस बननी शुरू हो जाएंगी। डॉक्टर आपको बोलेंगे कि भाई स्क्रैच मत करना, नहीं तो फिर आपके निशान बहुत गंदे पड़ेंगे। लेकिन निशान तो वैसे ही पड़ गए। निशान इसलिए पड़ गए क्योंकि स्किन फट गई, आपकी बॉडी में इतना ज़्यादा वेट आ गया कि स्किन उसको सहन नहीं कर पाई। प्रेगनेंसी के समय आपके ब्लड का जो सर्कुलेशन है यानी कि रक्त संचार, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि क्या होता है कि आपकी बॉडी में आप टू इन वन हो गए, आपके अंदर बच्चा भी आ गया है, तो आपका हार्ट ज़्यादा सर्कुलेट कर रहा है ब्लड को और ब्लड के अंदर पानी भी भर जाता है। ये बड़ा नॉर्मल सा फिनोमेना है कि आपका हीमोग्लोबिन 11 से एकदम से 9 या 10 हो जाता है। क्यों? क्योंकि बॉडी के अंदर पानी भर गया है। तो जो हीमोग्लोबिन 10 है वो एक्चुअल में 11 होता है, बट क्योंकि बॉडी ने कोशिश करी है कि आपके ब्लड में पानी भर के ब्लड लॉस को कम करे, क्योंकि डिलीवरी के समय ब्लड लॉस होता है, इस वजह से आप एनीमिक दिख रही हैं। तो इतना ज़्यादा हाइपर डायनेमिक सर्कुलेशन, जो नॉर्मल बॉडी में साढ़े पाँच लीटर ब्लड होता है, आपके अंदर सात लीटर के आसपास हो जाता है ड्यूरिंग डिलीवरी।
नाइन मंथ्स में। तो इस हाइपर डायनेमिक सर्कुलेशन की वजह से भी इचिंग होती है। कई बार रैशेज़ हो जाते हैं, कई बार आप हल्का सा नाखून लगाते हैं तो वहाँ पैप्यूल्स बन जाते हैं, छोटे छोटे दाने बन जाते हैं और कभी कभी इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि पेम्फिगस बन सकता है। इस पर मेरा एक वीडियो आ चुका है कि प्रेगनेंसी से रिलेटेड कौन कौन सी स्किन प्रॉब्लम्स हैं जो सिर्फ प्रेगनेंसी में ही होती हैं, कितनी नॉर्मल होती हैं, कितनी अपने आप ठीक हो जाती हैं और कुछ दो तीन ऐसी हैं जिसमें प्रॉपर ट्रीटमेंट की ज़रूरत पड़ती है और बच्चे को खतरा होता है। सिर्फ ऑब्स्टेट्रिक कोलेस्टेसिस ही उसका कॉज नहीं है, दो तीन चीज़ें और हैं, दो तीन तरह की बीमारियां और हैं जिसको हम डिटेल में इस वीडियो में देख चुके हैं। इसको वापस सुनना, जिसमें आपको डॉक्टर को दिखाना जरूरी होता है और कई बार स्टीरॉइड्स की जो क्रीम्स होती है वो लगानी ज़रूरी हो जाती है। तो अब नॉर्मल अगर इचिंग है, आपको लग रहा है मेरे को कोई रैशेज नहीं है, सिर्फ बॉडी में इचिंग हो रही है, मैं क्या करूं, और हल्के हल्के दाने भी आ रहे हैं, तो अगर हल्के हल्के दाने आ रहे हैं, पहली बात तो चेक करा लो कहीं chicken pox, measles, small pox ये तो नहीं है। अभी मेरी एक पेशेंट है जिसको मैंने कल ऑपरेट किया है, उसको तीसरा दिन था चिकन पॉक्स का। अब ऑपरेट करना भी ज़रूरी था, मेरे पास पहली बार आई थी, उसको पेन हो रहे थे और तीन सीजर पहले हो चुके हैं, तो ऑपरेट तो करना ही था। बट डर ये लगता है कि ऐसे टाइम पे जब उसको रैशेज़ बने हुए हैं, चिकन पॉक्स फुल फ्लेज्ड है, तो बच्चे को खतरा हो सकता है जब वो दूध पिलाएगी। साथ ही जो हमारा मेडिकल स्टाफ है, मैं हूँ, सब लोग हैं, उनको भी ये हो सकता है, स्पेशली जिनको टीके नहीं लगे। तो पहली बात तो रूल आउट कराओ कि आपको चिकन पॉक्स या मीजल्स तो नहीं है, स्मॉल पॉक्स तो नहीं है। सेकेंडली, अगर ये सब कुछ नहीं है, जस्ट नॉर्मल रैशेज़ हैं, तो इसके लिए आप एलोवेरा का क्रीम लगाओ, आप लैक्टोकैलामीन लगाओ, नारियल का तेल नहाने से पहले लगाओ। कई बार लोग सरसों का तेल भी लगाते हैं, उससे आराम मिलता है। या फिर नीम का जो पानी होता है, पानी में उसको उबालो और नीम के पानी से नहाओ, तो वो एंटीसेप्टिक की तरह काम करेगा और आपकी बॉडी की स्मेल को भी कम करेगा। साथ ही खूब पानी पियो, आपकी ड्राइनेस कम होगी। पानी पीने से भी बहुत सारी जो गंदी जो टॉक्सिन्स होते हैं बॉडी के, वो बाहर निकल जाते हैं। बहुत से लोग हल्दी का दूध भी पीते हैं, तो जो काम नीम कर रही है, नीम तो टॉपिकली आप लगा रहे हैं क्योंकि नीम के पानी से नहा रहे हैं, हल्दी आपके पेट में जा रही है क्योंकि हल्दी एक एंटीसेप्टिक है, तो अंदर कोई गंदगी अगर है या कोई इन्फेक्शन है तो उसको ये निकालेगी। अगर आपको बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है और एकदम ऐसा लग रहा है कि बस अच्छे से खुजला लूँ, उसको एकदम लाल लाल कर दो खुजली करके, तो आप कभी-कभी बर्फ़ से भी सिकाई कर सकते हैं, ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। आइस को आप एक आइस उसमें ले लें, बैग में ले लें, या फिर अपने नॉर्मल एक टॉवल में ले लें, या एकदम ठंडा आइस कोल्ड वाटर से आप टॉवल को भिगो लें और उसको पेट पे लगाइए, जहाँ जहाँ आपको इचिंग हो रही है, आपको लग रहा है एकदम लाल लाल हो रहा है, मुझे बहुत इचिंग हो रही है, बर्निंग हो रही है, जलन हो रही है, आप वहाँ लगाइए, उससे आपको डेफिनेटली फ़र्क पड़ेगा। तो ये तो हो गई वो कंडीशन जिसमें आपको कोई बीमारी नहीं है, ऑब्स्टेट्रिक कोलेस्टेसिस नहीं है, चिकन पॉक्स नहीं है, कोई और बीमारी नहीं है जिसकी वजह से बच्चे को खतरा हो। नॉर्मल इचिंग है, नॉर्मल स्किन में रिएक्शन हो रहा है क्योंकि ब्लड सर्कुलेशन बढ़ गया है, ईस्ट्रोजन हार्मोन बढ़ गया है और आपकी बॉडी एकदम स्ट्रेच होती जा रही है, स्किन फटती जा रही है, ड्राइनेस हो रही है, उस वजह से आपको दिक्कत हो रही है। तो ये उस चीज़ का ट्रीटमेंट है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करिए और शेयर जरूर करिए।